Steve Ludwin तीस सालों से सांप का जहर इंजेक्शन के माध्यम से ले रहे हैं, लेकिन फिर भी ज़िंदा है। तो आखिर क्या है इसके पीछे राज दोस्तों? चलिए मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करता हूँ। बीबीसी के एक टीवी शो में शामिल रहे डॉक्टर गैब्रियल वेस्टन का मानना है कि स्टीव खुशकिस्मत हैं कि वो ज़िंदा हैं। डॉक्टर गैब्रियल अपने खून का नमूना लेकर बताते हैं कि जब खून में हीमोटॉक्सिन मिलता है तो कुछ ही सेकंड में खून एक तरह के जेल या थक्कों में बदल जाता है। तब गैब्रियल कहते हैं कि अगर ये खून आपकी धमनियों में होता तो ये बहना बंद कर देता और आप मर जाते। लेकिन सवाल अभी यही है दोस्तों कि स्टीव आखिर अभी तक ज़िंदा कैसे है? तब डॉक्टर गैब्रियल वेस्टन बताते हैं, जैसे दवाइयाँ हमारे शरीर पर काम करती हैं या कुछ वैसा ही है। दवाइयाँ हमारे शरीर में कम स्तर पर टॉक्सिन जमा करती है। ये मात्रा इतनी ज़्यादा नहीं होती कि शरीर को नुकसान पहुंचाए, ताकि हमारा शरीर एंटीबॉडी के ज़रिए इनसे लड़ना सीख ले। स्टीव ने शुरू में जहर का छोटा डोज लेना शुरू किया। कुछ समय बाद उसके शरीर ने अलग अलग तरह के जहरों को पहचानना सीख लिया और इसके जवाब में अलग अलग एंटीबॉडी बनाने लगा, जिससे स्टीव का शरीर इन जहरों से लड़ना सीख लिया और इन जहरों को नष्ट करने में सक्षम रहा। यही वजह है कि स्टीव अभी तक ज़िंदा हैं। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबाइएगा दोस्तों।